सबी कुछ जाइन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है जाइन रियक्शन्स पर आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिए बहुत इंट्रोस्टिंग और एक लेटस वीडियो लेकर आए हैं इसमें आप देखेंगे भारत के बहुत मशूर पतरकार और जबदस नौलेज रखने वाले एक्सपर्ट हरी महुंजी जिनकी स्पेशिल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और हम सबकी चहती दबंग वखील नाजिय लाइक हां जी और यह दोनों बात करेंगे संदेज खाली मामले पे तो ये काफे इंट्रोस्टिंग होगी आपको बहुत कुछ नियाज जानने को मिलेगा तो इससे अंतक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताके हम आपकी से लेटेस इंट्रोस्टिंग और इंफोरमेटिव वीडियो लाते रहे तो चलिए कल ये वी अब तो हेलिकॉप्टर में चड़ते वे भी गिर गई ती जए जए श्री राम भारत माता की जय हिंद पिछले चार महीनों से संदेश खाली सूर्खियों में बना रहा है पिछले चार महीने पांच महीने से संदेश खाली में जो नंगा नाच चल रहा था वो दुनिया के स सामने आकर खड़ा हुआ पिछले चार महीने में महीने से जिस तरह से शेक शाजाहा ने अपना मुगल पीरियड अपना मुगल दार दोरा अपना अपना मुगलिया सल्तनत संदेश खाली में उसने बनाया था वो सिर्फ भारत में उसका information नहीं बलके UK और US तक बलके अफग कर रहा था और उनके साथ अशनीलता का नंगा नाच कर रहा था UK के कई चानल्स पर बैठ करके तो मुझे ऐस पैनलिस्ट बैठाया गया और मुझसे पूछा गया कि एक्च्वल पैक्ट क्या है और सुबूतों के आधार पर जो मेरा नेचर है उस आधार पर मैंने सारे पैक NSG, Operation Blue Star, जब इंडरा गांधी के कार्यकाल में हुआ था उसके बाद ही NSG का जनम हुआ, 93 Bomb Blast में NSG ने एहम भुमिका निफाई, और 93 Bomb Blast के बाद NSG के NSG Department के एहम भुमिका को देखते हुए और बहुत ही valuable कारियों को देखते हुए, कहीं ना कहीं Congress की सरकार को भी ऐसा लगा कि NSG Department जो इंडरा गांधी के जमाने में Operation Blue Star के बाद बनाया गया, इसका रहना देश की सलामती के लिए, देश के हिफाज़त के लिए बहुत जरूरी है, बहुत ही important है, वही NSG, कल जब संदेश खाली पहुँचती है, और वो भी Calcutta High Court, the Honorable Calcutta High Court के order के साथ पहुँचती है तो क्या पता चलता है, जिस तरह से हम foreign countries की Hollywood की movies में देखते थे पहले, हरे भाई, कि एक robot के जरिया bomb को dispose करने के लिए ले जाया जाता है, एक robot को लाया जाता है, और वो robot जाकर के सारे bomb का investigation करता है, और पहाड़ों के अंदर से, सुरंगों के नीचे से, और समुंदरों के भ तहसे robot जो है, वो ले करके आता है bomb को, और बताता है कि देखो, यहाँ पर bomb था, एक्सेक्ट वैसे ही मैंने अपने पश्चिम बंगाल में, बशीर हार्ट constituency के संदेश खाली में, Hollywood वाली movie देख ली, अच्छा मेरा, मैं पढ़ी कुशकस्मत हूं, अच्छी पहुचा है और मैं कैलकटा लैंड की, और जब मैं उत्तरपर्देश से मैं दिल्ली आ रही थी, तब मुझे ड्राइवर ने बताया कि दीदी, शेक्षा जाहां रो रहा है, मैंने का दिखा, दिखा, कैसे रो रहा है, तो उसमें दिखाया, कि बड़ा रो रहा है, बिंगॉली में कहते हैं कानना काटी कुर्चे, तो बड़ा-बड़ा भावोख हो करके रो रहा है, और उसका जो गालवाल चूम रही थी, जो छू रही थी, अब पतानी उसकी बीवी है, या उसकी प्रेमिका है, कि उसकी बहन है, कि उसकी कॉंक्यूबाइन है, कि उसकी अब समझ में आया, कि सिर्फ जिहाद ही नहीं होता है, मैं बार-बार बोलती थी, कि नासर खान से जो मुसल्मन लड़की शादी किये, वो जिहादन माइंडेड है, जैसे पाकिस्तान में हनी ट्रैप वाली होती है, उसी तरह के शुचा जहां के घर में भी जिहादन क्या है, तो क्या आप उसके लिए भावु खोईएगा, आप तो सोचे आपका ये है, आपके टिपड़ी ये है, आपका स्टेटमेंट ये है, और उसके घर की बुर्नकाब वाली, काले काले टेंट वाली, उसका माथा-वाता, उसका मुझ चुम करके बड़ी भावुख हो अच्छा मैं ऐसे लोगों के लिए बिल्कुल भावुक नहीं होती हुए मैं तो सोचती है अच्छा पता चला कि शेक शाजहा सिर्फ बलातकारी नहीं है वह जहादी नहीं है उसके गर में जहादन भी है काले टेंट वाली अब जिस शेक शाजहा को पिछले चार महीने से कि वह मानफ परचार भी करता है वह माधब परचार भी करता है और वह टेररिजम और आइजेशन की तरह हाफ़े सई की तरह लशकर-ए- तैबा की तरह अजमौण मुजाहदीन की तरह अलखाइदा की तरह वह बड़े-बड़े बम विसकोटत भी रखता है अब आप कि जैसे ही एनेजजी की टीम पहुंची हफिजुल खान जो अबुद तालिब ये लोग जो शेक शाहां के आसूसियेड से सिपासलार थे जैसे मोगल लोग अपने सिपासलार रखते थे अवाम रियाया सल्तनत ये लोग अब सामने इन लोगों के घर से सारे के सारे फिरंगी बुलेट्स अंग्रेजी पिस्टिल, अंग्रेजी बॉम ये सारी चीज़े निकल गई अब जब निकल गई और रोबोट के मारफत से निकली है अब मंतब एनरजी चाती पुरती वी नजर आ गए ममतब एनरजी ने चिल्ला चिल्ली स्टार्ट कर दिया कि एलेक्शन कमिशन को इस पर संग्याल लेना चाहिए कि एलेक्शन के दोरान ड्यूरिंग लोगसबा एलेक्शन कोई एनेजी कैसे बेच सकता है, CBI अपना काम कैसे कर सकता है, NIA अपना काम कैसे कर सकता है, अब मुझे यह जानना है कि अगर कोई अभी इस वक्त इस पूरे देश में कोई बलातकार करेगा तो क्या उसको अरेस्ट नहीं किया जाएगा कोई बम खोड़ेगा तो क्या उसको अरेस्ट नहीं किया जाएगा कोई अगर मडर करेगा तो क्या उसको कानून के तहट 24 घंटे के अंदर अ और किसी एक देश को उड़ाने की कोशिश क्या कि एक बुरहान की तरह कश्मीर को जलाने की कोशिश करेगा तो क्या को अफजलगुरु की तरह तो अब कीसरी कि बात आती है कि यह जो फिरंगे बुल्लेट और अंग्रेजी बंदूक थे जिह किस पर चलाने के लिए थे और किस कि कून की नदियां बहाने के लिए थे भारतिय ज़न्ता पार्टी के कड़ता हूं कि या उन वोट की कि जो भातिय जन्ता पार्टी को वोट करते हैं क्यूंकि कुछ दिन पहले श्रीमती मम्ता बैनर जी ने सर पे आचल रख करके कहा था कि अल्लह माफ नहीं करेगा अगर कोई भी मुसल्मान भारते जन्ता पार्टी को वोट करेगा दुर्गापूर के मन से श्रीमती मम्ता बैनर जी ने कहा अब आती है चोथी बात कि जैसे ही एनस्जी के इस सीज को इस सीजर को देश-विदेश के नेशनल न्यूज, इंटरनाशनल न्यूज ने डिखाना स्टार्ट किया, ममता बैनर जी ने सोचा कुछ तो करना पड़ेगा नियूस दबाने के लिए हेलिकॉप्टर पर चड़ रही थी और पैर मुचग गया इसमें एक चीज मैं पूछना चाओंगा दिदी हर बार इलेक्शन से पहले ममता बैनर जी के पैर में पिछली बार प्लास्टर बन गया था अभी थोड़े दिन पहले वो छोटी सी घाव लग गया था उसके बाद वो गिर गई हैं हम लोग इनी चीजों पर डिसकेशन करते रह जाते और असली मुद्दा गायब हो जाता है अच्छा इंदुस्तान में कोई नेता नहीं ए मिशिकाँन आगने मुझे एसा लगता है कि भारतल जलता पार्टी तो थ solids को पॉलिटिकल पार्टी स्सक्रू करोंगी मुझे इसा लगता है कि बहुत सारी सी इंटेलिजन्स टीम यह सारी इसी इंटेलिज्जन्स देपार्टमेंटे ऊर बहुत सारे ऐसे constitutional bodies है और departments हैं जो बाके में मुम्ता बैलर जी को बहुत ईजी ले रहे हैं और बाके में तर्णमुल Congress Party को बहुत ईजी ले रहे हैं देश के लिए खत्रा बन रहा है तर्णमुल Congress Party देश के लिए खत्रा बन रही है और वो कैसे बन रही है मैं आपको बता देना जाती है, सबसे पहली बात कि CBI के officer को इसी पश्चिम मंगाल में lock-up करवाया जाता है, ED के officers को की हत्या करने की मौब बढ़ा करके कोशिश की जाती है, यहाँ पर ही NIA officer जब जाच करने के लिए संदेश खाली पहुंचता है, तो NIA officer के ऊपर बलादकार जैसे घिनों ने अपराद का FIR कटता है, यही है, यही पश्चम मंगाल है, जहाँ NSG जैसे इतने बड़े team को मलाइन करने की कोशिश की जा रही है, यह पश्चम मंगाल है, जहाँ पर मंटी मंटाब एर जी खड़े होकर के प्रेस कॉनसकर के कह रहें, कि कलके था है के कि जाम है जला रहा है, और मुझे जन NICK कि जब ग्यानवापी और राम मंदे की बात आती है तब तो सूर मोटर केस बड़ा बड़ा आराम से ले लिया जाता है सरवचे नियाई पालिका में आज जब इतने बड़े-बड़े आरोब क्यालकटा हाइप पे लग रहे हैं और कहीं ना कहीं जनता के दिमाग में ये बात कि दीदी हमारी मुख्य मंतरी कह रही है कि केल्करता हाय को भारती जनता पार्टी बन चुकी है पार्टी ए Iizada चुकी है तो क्या इस नियाई पालिका की जगह को क्लीनचीट देने के लिए cor क्रूद hall इसप्रिम पोड़े जो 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 चुपी हुए राज थे उसको सामने ला करके रखा है और ममताब एनर्जी धडलने से चली गई एलेक्शन कमिशन और उन्होंने वहाँ पर कम्प्लेन भी कर डाला क्या 11 अप्रेल 2024 में ईद के दिन ईद की नमाज के मंच पर खड़े हो करके ममताब एनर्जी ने जब UCC का विरोध किया तब एलेक्शन कमिशन को संग्यान नहीं लेना चाहिए था UCC है क्या Article 44 है कौन ऐसा नियाय पालिका है या कौन ऐसा सर्वुचे नियाय पालिका है जो Article 44 को बातल करेगा जो Article 44 को हटानी की कोशश करेगा जो common law जो अमेटकर जी का लिखा हुआ है जो सम्मेधान में लिखा हुआ है Article 44 उसके खलाफ उसके खलाफ अपील या पेटिशन कौन ऐसा नियाय पालिका है या सर्वुचे नियाय पालिका है जो लेगा जो में और उसको उस petition को number देगा SLP को तो मुझे लगता है कि तब भी election commission को तो संग्याल लेना चाहिए था और जिस तरहां से राम नवमी को उन्होंने एक भगदार और एक आतंकी महौल बनाने की कोशिश की क्या उसके उपर election commission को संग्याल लेने की ज़रूरत नहीं थी बिलकुल ज़रूरत थी और क्यों भारत जंता पार्टी के जो पशिम मंगाल के नेता है वो क्यों नहीं एक हजार चिप्टियां election commission पार्टी के पशिम मंगाल में फिर से आकर बैठ गया है जो देखाने के लिए भारत जंता पार्टी कर रहा है पर भीतर भीतर काम तर्णमूल कॉंग्रेस के लिए ममताब एनरजी के लिए जहां पर उन्होंने बताया कि शेक जहां के बाद और भी टीमसी नेताओं के घरों पर जब छापे मारे हुई तो बहाँ पर बड़ी ताद में असला और बारूद मिला जो कि अब ममताब एनरजी के गले की हड़ी बन चुके है तो इसके बारे में आपके क्या विचार है आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जरू बताए और वीडियो पसंद झाल